आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा आज का प्रश्न है, बंगाल का आतंककिसे कहा जाता है? तो आइए इसे उत्तर की सहायता से समझते हैं। उत्तर तो देखिए, जलकुंभी जलकुंभी को क्या कहा जाता है? बंगाल का आतंक कहा जाता है। अब इसे यह क्यों कहा जाता है, हम इसे समझेंगे। तो देखिए, जलकुंभी क्या है? पानी में तैरने वाले, पानी में तैरने वाला एक प्रकार का पादप है। पानी में तैरने वाला एक प्रकार का, एक प्रकार का पौधा यह क्या होता है? पादप होता है। और जो मूलतः कहाँ पाया जाता है? अमेज़न का, अमेज़न के वर्षावनों में पाया जाता है। लेकिन अब यह पूरे विश्व में क्या हो गया है? फैल गया है। अब यह पूरे विश्व में फैल गया है, यानी पूरे विश्व में यह पादप क्या है? पाया जाता है। पहले केवल अमेज़न वन में पाया जाता था, किंतु अब पूरे विश्व में फैल गया है। अब हम जान लेते हैं कि इसको बंगाल का आतंक क्यों कहा जाता है। बंगाल का आतंक क्यों कहा जाता है इस पादप या पौधे को? तो देखिए, क्योंकि यह सबसे पहले, क्योंकि यह क्या सबसे पहले सबसे पहले भारत में कहाँ लाया गया था? भारत के बंगाल में लाया गया था, ठीक है। भारत में, भारत के बंगाल में लाया गया था, बंगाल में लाया गया था। इसकी आकृति फूलों, इसकी पत्तियों और फूलों की आकृति आकर्षक होने की वजह से यह यहाँ पर लाया गया था। अब इसे बंगाल का आतंक क्यों कहा जाता है? देखिए, आतंक इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह पौधा क्या करता है? यह पौधा जल से, जल से क्या करता है? जल से ऑक्सीजन, ऑक्सीजन गैस को क्या करता है? खींच लेता है या उसको सोख लेता है। क्या करता है? ऑक्सीजन गैस को जल में से खींच लेता है या सोख लेता है। तो देखिए, इससे क्या होता है कि जिसके परिणाम स्वरूप, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है कि मछलियों की मृत्यु हो जाती है, या जिसके परिणाम स्वरूप क्या हो जाता है कि मछलियां जो होती है वह जो उस पानी में उपस्थित होती है या जल में उपस्थित होती है वह क्या होती है? मर जाती है या उनकी मृत्यु हो जाती है।
और यह पादप क्या होता है? यह तीव्र गति से वृद्धि कर पूरे तालाब या नदी को क्या कर लेता है? ढक लेता है तथा उसमें उपस्थित सारी ऑक्सीजन गैस को क्या कर लेता है? सोख लेता है। जिससे क्या होता है कि यह यह क्या करता है? जैव विविधता का ह्रास का भी कारण है। जैव विविधता के ह्रास का भी का भी कारण माना जाता है। का भी एक कारण कौन होता है? जलकुंभी होता है। और जो क्या करता है? इसके कारण अनेक प्रजातियों, अनेक अनेक जलीय प्रजातियाँ जो हैं, जो उस जल में उपस्थित होती हैं, जलीय प्रजातियों जलीय प्रजातियों को क्या होता है? अपनी उपस्थिति के कारण अनेक जलीय प्रजातियों को अपनी उपस्थिति के कारण क्या करता है? नष्ट कर देता है। के कारण क्या करता है? नष्ट कर देता है। कौन? जलकुंभी का पादप। तो इसीलिए इसे बंगाल का आतंक कहा जाता है। तो हमारा प्रश्न यही समाप्त होता है। आशा करती हूँ आपको यह प्रश्न समझ आया हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।